नमस्कार मैं हूँ मनीश आप देख रहे हैं दी नियूज नाइनेक्स दी नाइनेक्स में आप सभी का स्वागत है आज है नौ फर्वरी दो हजार इक्स नौ फर्वरी दो हजार इक्स की विहार से जूड़ी 25 बड़ी खबरों में क्या है खबरों की शुरुवात किसान आंदोलन से राज्य सभा में प्रधान मंत्री मोदी ने नएक्रशी कानून को लेकर कहा कि MSP किसानों का था किसानों का रहेगा वहीं पियम मोदी के संबोधन के बाद किसान नेता राकेश टिकेट ने कहा कि प्रधान मंत्री ने आज कहा MSP है था और रहेगा लेकिन उन्होंने नहीं कहा कि MSP पर कानून बनेगा देश भरोसे पर नहीं सम्विधान और कानून से चलता है अब चलते हैं बिहार की ओर बिहार में कैबिनेट विस्तार को लेकर जबरदस्त माता पच्ची देखने को मिल रहा है भाजपा बार बार कह रहे है संबावित मंत्रियों के लिस्ट फाइनल है कभी कह रहे है इस सब्दा मंत्री मंडल का विस्तार हो जाएगा कुछ दिन पुर्व ही उपमुख्य मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने कहा था कि लिस्ट तयार है अब जो करना है वह मुख्य मंत्री नितीश कुमार करेंगे इसी बीच मुख्य मंत्री नितीश कुमार ने कहा हमें लिस्ट मिला ही नहीं है केंद्रिय ग्रिह मंत्री वो बीजेपी के पुर्वराष्टिय अध्यक्ष अमित्र शाह ने बिहार के सीयम नितीश कुमार पर बड़ा बयान दिया भाजपा जो कहती है उसे पूरा करती है उन्होंने कहा जेडियू को कम सीटे आने पर बीजेपी ने नितीश कुमार को सीम बनाया वहें इस पर महागडबंदन के नेता वो बरारी के पुर्विधायक नीरज यादव ने कहा कि सबसे पहले भाजपा 19 लाख बेरोजगारों को रोजगार देने का वादा पूरा करे अब बिहार की अन्य जिलों की खबरे पूर्णिया जिले के एनस 31 पर मरंगा थाना अंतरगत फिरियानी चौक के पास तीन यूर्कों को किसी अग्यात वहने रौंद डाला तीनों कठिहार जिले के फलका से पूर्णिया की और बाइक से आ रहे थे पूलिस ने तीनों को सदर अस्पताल पहुँचाया जहां डाक्टरों ने उन्हें मृत घोशित कर दिया मुझफर पूर्णिया बाजार में एक होटल से दो लाशे मिली एक लाश महिला की और दूसरा पूरुष का बताया जा रहा है दोनों प्रेमी प्रेमी का बताया जा रहे हैं महिला के माथे पर गोली लगी है जबकि पूरुष के कनपटी में गोली के निसान है पूलिस को एक पिस्टल भी मिला है मिरतक का नाम मनीश कुमार श्रिवास्तव बताया गया जबकि लड़की का नाम निशा कुमारी बताया गया पुलिस मामले की छानबीन कर रही है लोकमान्य तिलक एक्सपेस ट्रेन की एक बॉगी बेपटरी हो गई आला कि इसमें कोई हताहत नहीं हुआ है यह घटना छप्रा में कचहरी स्टेशन के समीप डाउन ट्रैक पर हुई रेलवे के अधिकारी मामले की जाच कर रहे हैं नालंदा जिले के परबलपुर में दस साल के मासूम रोहित की गला रेत कर हत्या कर दी गए उसकी लाश शिवनगर गाउं के एक कुए से बरामत किया गया है मृतक रोहित कैलाश परसाद का पुत्र था आपको बता दे कि चार साल पुर भी रोहित का अपहरन हुआ था बैंक लूट की साजिश रस्ते आधा दर्जन अपरादियों को गिरिफ्तार करने में मुझभर पुर पुलिस को बड़ी सफलता मिली है गिरिफ्तार अपरादियों के पास तीन लोडेट कट्टा और नौ कार्तुस बरामत किये गए हैं दो बाइक भी जप्त की गई है पटना के बुद्धा कॉलिनी में शराब के धंदेबाज ने ओटो चालक शेखर राचपूत की गोली मार कर हत्या कर दी कहा जा रहा है कि शेखर राचपूत के उपर शराब माफियाओं को पुलिस की मुखबरी का शक हो गया था माना जा रहा है कि इसी कारण उसकी हत्याक कर दी गई है मामा मामी के बीच चल रहे जगडे में आठ वर्षिय भांजे की मौत हो गई मृतक का नाम लल्टू कुमार बताया गया वह खगडिया जिले के हत्मन गाउं का वासी था हाल फिलाल अपने ननिहाल समस्तिपूर के बनभौर गया था वहीं मामा की गोली से उसकी मौत हो गई सुपॉल के कुमार खंड में बीचली के बकायदारों का केनेक्शन काटा जा रहा है इससे हडकप मज गया है इसके साथ ही जिले के अन्य ग्रामीन इलाकों में भी बकायदारों का केनेक्शन काटने की तैयारी तीज कर दी गई है कटिहार जिले के मिलकी नवाब गंज की एक महिला से जपट्टा मार गिरो के दो सदस्यों ने 40,000 रुपे छीन लिए पीडित का नाम नीलम देवी बताया गया वह कुर्सेला के SBI शाका से इंद्रा आवास योजना की राशी उठा कर घर जा रही थी खगडिया जिले के बलोहाई बस स्टेंड के समीप एक किसान से बाइक सवार जपट्टा मार ने एक लाग रुपे जटक लिया रुपे थैले में था थैला ही जटक लिया गया पीडित का नाम अरजुन ठाकुर बताया गया वह बलतारा गाउं का रहने वाला है सहरसा में पतीबंधित पक्षी का शिकार कर होटल में बेचने के आरूप में परशाशन ने कारवाई किया है इस सिलसिले में कुछ लोगों को ग्रिफतार किया गया है इससे हड़कम मच गया है अंत में खबरे मौसम की बिहार में मौसम अब धीरे-धीरे सामान्य होने लगा है हाला कि सुभा शाम कंकनी रहेगी ऐसे हमें किसी भी तरह कि लापरवाही नुकसान दे हो सकती है ठंड अपना तेवर सीजन समाप्त होने के समय ज़ादा दिखाता है ये थी बिहार्च जुड़ी में हतफोन खबरे खबरे कैसी लगी आप अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दे अगर आप हमारे यह वीडियो फीजबुक पे देख रहें तो हमारे फीजबुक पे लाइक करें अगर आप हमारे यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहें तो हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें साथ इसाथ बेल आइकन जरूर बजाए ताकि हमारी हर अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे शुक्रिया